हेलो फ्रेंट्स राधिर आधिजै स्रीकृष्णा आज की वीडियो शॉपिंग हॉल पे होने वाली है तो मैंने काना जी और राधरानी की ड्रिस बनाती हूँ तो उसके लिए मैंने कुछ लेसिज की पर्चेजिंग किये तो वही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यह सारी स मार्केट से की है तो चली दिखाती हूँ मैं कि किस टाइप की लेसिज मैं खरीद के लाई हूँ और मैंने और भी कुछ लिया है तो वो भी आपको दिखाने वाली हूँ तो फ्रेंट्स देख सकते हो यह बैंगल्स हैं जिन में दो कलर मैंने लिये हैं और वहाँ पी इसका पैकेट ही मिल रहा था तो एक पैकेट के अंदर दस पीज था और इसकी मुझे ज़्यादा ज़रुत नहीं थी बट अच्छा लग रहा था तो इसलिए मैंने लिया और काफी रिक्वेस्ट करने के बाद उन्होंने मुझे यह पेयर में दिया तो यह दो कलर लेके आई तो इसलिए इसी वज़े से मैं यह दो कलर इसमें लेके आई हूँ उसके बाद नेक्स्ट मैं लेके आई हूँ तो वह भी आपको दिखाती हूँ मैं वहां से गोल्डन कलर की लेसे ज़्यादा लेके आई हूँ क्योंकि मुझे गोल्डन लेस की ज़्यादा ज़रुत थी कि किसी भी फैबरिक पर किसी भी कलर के साथ मैच करके हम लगा सकते हैं तो यह एक रोल लेकर आई हूं वहां मीटर के कॉर्डिंग लेस नहीं मिलती है पूरा रोल ही लेना पड़ता है तो रोल ही लेकर आई हूं मैं क्योंकि काफे दिन चल जाता है और यह वाली एक डिजाइन भी गोल्डेन कलर में लेकर आई हूं काफी अच्छा लग रहा था और यह डिजाइन भी बहुत सुन्दर लग रही थी इसमें मैंने कॉपर कलर और गोल्डेन कलर दोनों लिया है तो क्योंकि दोनों ही कलर अच्छा लग रहा थे इसलिए मैंने लिया है और यह वाली एक ल वहीं से लेकर आ गई और मुझे काफी सही लगा और इनकी finishing काफी अच्छी है और काफी finishing के साथ ही यह leases मिलती है तो आप भी एसे purchasing कर सकते हैं वहां से अगर आप वहां से shopping करना चाहते हैं तो आप संडे छोड़ के कभी भी जा सकते हैं मार्केट क्योंकि संडे को सारी मार्केट बन रहती है मैं संडे को गई थी वहां पे सिर्फ एक से दो शॉप खुली हुई थी मैं वहीं से लेके आई ये लेसे और देख सकते हैं इसमें दो कलर मैंने लिया है उसके बाद नेक्स्ट कुछ और भी लेसे हैं जो मैं पहले गई पहले कहीं लेके रखी हुई है उनका अभी तक यूज नहीं किया तो वह भी आपको दिखाऊंगी इन में दो कलर हैं गोल्डेन एंड कॉपर कलर हैं दोनों ही कलर अच्छा लग रहा है क्योंकि किसी कपड़े के साथ मैच हो जाता है इसलिए मैंने ये दोनों कलर लिया है बाद ये वाली दो लेके आई हूं दोनों की डिजाइन तो सेम है बट कलर अलग अलग है ये रेड एंड औरेंज रेड नहीं पिंग औरेंज कलर में है गोटा वाली लेस है तो ये भी लेस काफी अच्छी लग रही थी और ये पूरे 9 मिटर है तो ये भी काफी अच्छी डिजाइन लग रही थी कुछ अलग लगी तो मैं लेकी आई और मुझे बहुत पसंद आई और इसमें दो कलर लेकी आई इसकी फिनिशिंग देख सकते हुआ इसकी फिनिशिंग काफी अच्छी है और इस क्वालिटी बहुत अच्छी है इनकी और ये एक ग्रीन कलर लेकी काफी प्यारी लग रही थी ये दो लेकी आई हूं जिनमें की ग्लास बीट्स लगे हुए है और इसमें गोल्डेन कलर है और एक गोल्डेन वाइट का कॉम्बिनेशन है दोनों ही कलर जो है मुझे अच्छा लग रहा था इसमें और भी कलर थे वहां पर बट मैं यही दोनो लेके आई और यह पूरा नौ मिटर का लेस का पूरा पैक है और यह भी काफी अच्छा लग रहा था डिजाइन पहले तो मुझे लगा कि यह लगाने में प्रॉब्लम होगी बट बाद में पता चला कि नहीं लगा पाएंगे हमां इसली तो यह डिजाइन बहुत अच्छी है और मुझे बहुत सुंदर लगी देख सकते हो इसकी फिनिशिंग तो इसमें दो कलर है एक गुल्डन है एक गुल्डन एंड वाइट है तो यह दुनों डिजाइन तो सेम है कलर अलगे लगे बट अच्छी लग रही थी फ्रेंड्स उसके बाद ये वाली एक उसके बाद ये वाली एक लेकर आई हूं ये लेस भी काफी अच्छी लग रही थी इसमें मैं लोकल मार्केट से लेकर आई थी लेस मुझे बहुत कोशली मिली थी तो ये वहाँ पर मिली तो मैं ये पूरा रोली लेकर आई और ये लेस की और ये भी जो है मैं लोकल मार्केट से पहले लेके आई थी तो मैं वहाँ पर मिली तो मैं लेके आई क्योंकि ये लेस बहुत ही प्यारी है और किसी भी ड्रेस पर जा सकती है किसी भी फैब्रिक कलर पर जा सकती है ये वाइट कलर की कॉटन की लेस है जो कि मुझे 50 रुपए क तो आपको दिखाऊंगी ये वाले लेस भी 50 रुपे की पड़ी है 9 मिटर और ये भी cotton की लेस है और मुझे काफी अच्छी लगी ये वाले लेस भी तो ये पूरी रोल ही लेके आई मैं ये भी cotton की लेस है और ये white कलर में है ये मुझे लेना ही था तो मिल गई तो ये भी ले आई मैं डिजाइन लगबग थोड़ी थोड़ी सेम है बट पूरी तरीके से नहीं मैच कर रही है डिजाइन बट अच्छी लग रही थी तो मैं लेके आई और उनकी quality बहुत अच्छी है finishing भी काफी अच्छी है इस वज़े से मैं इसको लेके आई next आपको दिखाती हूँ ये कुछ लेसेज हैं जो की पहले की ली हुई हैं लगबग एक साल हो गया इनको लिए हुए और अभी तक मैं इनका यूज नहीं कर पाई हूँ लेकिन जब भी राधर आने और काना जी के लिए ड्रेस बनाऊंगी इनका यूज करूँगी तो मैं वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी आपके साथ और आगे किसी वीडियो में मैं लेसेज की कलेक्शन भी आपके साथ शेयर करूँगी तो ये कुछ लेसेज पहले की ली हुई है और ये मैं वहीं से लेके आई हूँ और उसके बाद नेक्स्ट जो मैं लेके आई हूँ वो आपको दिखाती हूँ ये लेस मैं वहीं से लेके आई हूँ और ये लेस मुझे बहुत अच्छी लग रही थी इसकी डिजाइन बहुत सुंदर लग रही थी यह थोड़ी चौड़ी लेस है बट इसकी क्वालिटी इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी है देख सकते हुआ और मुझे यह लेस बहुत ज़्यादा पसंद है देखती हूँ किस कपड़े के साथ मैच होती है और कुछ लेस बे यह लेके आई हूँ जो इनकी भी डिजाइन काफी अच्छी है तो इन मल्टी कलर की लेस हैं तो कई कलर पे मैच कर सकती है यह लेस और थोड़ी चौड़ी भी है तो इनकी डिजाइन बहुत अच्छी लग रही थी मुझे तो यह मैं वहीं से लेके आई हूँ और आगे दिखाती हूँ मैं यह कुछ लेस हैं जो कि मुझे वहाँ पे अच्छी लग रही थी इनकी डिजाइन तो यह भी लेके आई हूँ मैं और यह तोड़ी पतली लेस हैं चौड़ी नहीं है जादा तो यह भी काफी अच्छी लग रही थी बट इनके लिए आप फैबरिक देखते हैं कि इस पे मैच करता है उसी के कॉड़िंग मैं इनका यूज करूँगी तो जब भी ड्रस बनाऊंगी तो वीडियो आपके साथ जरूर से एर करूँगी और इसमें यह डाग ग्रीन कलर मुझे बहुत प्यारा लग रहा था तो यह तीनों लेज भी मैं वहीं से लेके आई हूँ और इनकी डिजाइन भी बहुत अच्छी लग रही थी तो यह पूरे 9 मिटर का रोल है और 9 मिटर से कम मिल नहीं सकता है वहाँ पे मिटर के एकॉर्डिंग नहीं ले सकते हो पुरा रोल ही लेना पड़ता है बट एक बार ले लिया तो काफी दिन यूज भी होगा यह कुछ साडी के कवर्स हैं जो की पूरा पैक लिया है मैंने और यह 100 रूपे का पड़ा है इस पे तरह 10 पीस हैं और यह मैं राधरानी और काना जी के कपड़े रखने के लिए ही ली हूँ बट आप चाहें तो अपने लिए भी ले सकते हैं और इनकी क्वालिटी और इनकी फिनिशिंग बहुत अच्छी है और मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ इसकी जिप की क्वालिटी भी काफी अच्छी है तो यह सारी चीजे वहाँ पे सही रेट पे मिल जाती है इसलिए मैं वहीं से लेके आ गई और इसकी क्वालिटी मुझे काफी अच्छी लगी तो यह सारी चीजे मैं वहाँ से शॉपिंग करके लाई हूँ तो अगर आप भी वहाँ से शॉपिंग करना चाहते हैं तो बस आप संडे को छोड़के किसी भी दिन जा सकते हैं शॉपिंग करने के लिए क्योंकि संडे को वहाँ की पूरी मार्केट बंद रहती है मैं संडे को गई थी तो संडे को सिफ़ वहाँ पर एक से दो शॉपप खुली थी और वहाँ पर मुझे मिल गई तो मैं लेके आयए तो मुझे उस दिन कुछ दूप मिलना नहीं था बट उस दिन एक दो शॉपप खुली थी तो इस वज़े से मुझे वहाँ पर ये सारी चीज़े मिल गए तो आप को संडे छोड़के कभी भी जा सकते हैं और वहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं तो फ्रेंड्स यही थी आज की वीडियो मिलती हूं आप से नेक्स्ट वीडियो